दोस्त, इस वीडियो में हम बात करेंगे arbitrum का, ARB का। ARB में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या इसका सपोर्ट जोन है, क्या इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे आपके एंट्री के बारे में, आपके टारगेट के बारे में। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अभी अगर हम arbitrum के ओवरव्यू की बात करें तो इसका करंट प्राइस आपको 0.82 के रेंज में देखने को मिलता है। 3.6% का अपसाइड मूवमेंट है। मार्केट कैप 2 बिलियन के ऊपर है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम 322 मिलियन की है। 20% इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम पहले के कंपैरिजन कम हुई है। सर्कुलेटिंग सप्लाई 2 बिलियन के ऊपर है, जो कि वेरीफाइड है कॉइन मार्केट कैप की तरफ से। टोटल सप्लाई 10 बिलियन है। मैक्सिमम सप्लाई इन्फिनिटी है, मेंशन नहीं करी हुई, जिसका मतलब होता है कि टाइम टू टाइम मार्केट में इसकी सप्लाई आती रहेगी। अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो इसके इन्फो में आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहां विजिट करके आप इसका फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल, डिस्कॉर्ड सर्वर को ज्वाइन कर सकते हैं फर्दर अपडेट के लिए। अब अगर इसके हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो इसका ऑल टाइम हाई लगा था 2.4 का रेंज, जिससे ये 65% के डाउन ट्रेंड पे अभी आपको मिल रहा है। और जो इसका ऑल टाइम लो लगा था वो लगा था 0.74 का, जिससे 11% अप आपको देखने को मिल रहा है अभी ये। मतलब अगर हम इन शॉर्ट में बात करें तो ये अभी अपने बॉटम के साइड में है। फिर भी मैंने आपको बोला था कि आपको जो डीसीए करना है या सेकंड जो बाइंग करनी है वो करनी है 0.70 के अराउंड में, तो आपने वेट करना है और करेक्शन के। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे और देखते हैं इसके चार्ट पैटर्न को। तो आप देख सकते हैं पहले हमने arbitrum का डेली टाइम इंटरवल लिया हुआ है और डेली के अकॉर्डिंग ये काफ़ी अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे है, क्योंकि 2023 में भी आपको सेम लेवल से रिकवरी देखने को मिली जब हमने यहाँ पे अपनी बाइंग करी थी। तो अगर आप फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो आपके लिए ये बेस्ट है एंट्री के एंगल से। और जिन लोगों ने पहले अपनी बाइंग करी हुई है 0.90 के रेंज में, उनका जो डीसी है वो 0.70 पे होगा। अभी के डेट में आपने डीसीए नहीं करना। अभी भी देखिए हम डाउन ट्रेंड में ही चल रहे हैं। जब तक हमारी कैंडल की क्लोजिंग वन डॉलर के ऊपर नहीं होगी तब तक ट्रेंड का रिवर्सल नहीं होगा। आप सिंपल सा यहाँ पे ई एम एस को भी वॉच कर सकते हैं। अब देखिए जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के लिए अपना ट्रेड लिया है उनका जो टारगेट है वन डॉलर का होगा, 1.3 का होगा। और जिन लोगों ने मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए अपनी बाइंग करी हुई है उनको टारगेट मिलेगा 1.7 का, 2.1 का। हायर लेवल का हमारा जो टारगेट होगा वो 5 से लेकर 7 डॉलर का होगा, जो कि आपको 2025 में जाके मिलेगा। तो होपफुली आपको डेली टाइम इंटरवल अच्छे से समझ आ गया होगा। अभी भी इसके प्राइस में करेक्शन होगा। अगर इसके हम वीकली टाइम फ्रेम की बात करें तो वीकली के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं हम अपने 2023 वाले लेवल के पास हैं, पर आपको ईएमए में यहाँ बेरिश क्रॉसओवर देखने को मिलेगा, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि प्राइस और भी फॉल करेगा और हम जाके होल्ड हो सकते हैं के रेंज में, क्योंकि जितने भी न्यू कॉइन लिस्ट हुए हैं वो अपने लिस्टिंग प्राइस को भी ब्रेक कर रहे हैं, तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है। अब देखिए, काफ़ी देर से मैं आप लोग को अपने वीडियोस में अपडेट कर रहा था कि अभी ओवरऑल मार्केट में वॉल्यूम लो है, मार्केट को ईजी मैनिपुलेट किया जा सकता है, तो आप लोगों ने फ्यूचर का ट्रेड कोई भी नहीं लेना। फिर भी काफ़ी लोगों ने यहाँ पे लॉन्ग ओपन करे हैं, उनका जो लिक्विडेशन प्राइस है फिलहाल मैं आपको क्लियर कर दूँ कि आपने 0.50 के नीचे रखना है। आप 0.30 का रख सकते हैं, 0.250 का रख सकते हैं या फिर 0.20 का रख सकते हैं। अगर आपके लिक्विडेशन प्राइस ये हैं तो आप नॉर्मली अपने ट्रेड को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं, सेफ रहेगा आपका ट्रेड। फिलहाल क्या है, वीकली के अकॉर्डिंग भी मार्केट में वॉल्यूम आपको डिक्रीजिंग साइड में देखने को मिलता है, तो मेरे अकॉर्डिंग मार्केट में करेक्शन होना चाहिए। अगर हम यहाँ रिकवरी के साथ आपके टारगेट की बात करें तो मिनिमम जो आपको टारगेट मिलेगा वो मिलेगा वन डॉलर का, फिर आपको मिलेगा 1.3 का, 1.5 का, 1.7 का। ऐसे ही रिकवरी के साथ आपको 5 से 7 डॉलर का टारगेट मिल सकता है बुल मार्केट में। अब अगर आपने arbitrum को हाई प्राइस में बाय करा है तो आपने डीसीए करना है 0.70 के नीचे, उससे पहले आपको डीसीए करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि डीसीए का मतलब ही होता है कि जो हमारे बाइंग का एवरेज है वो भी डिक्रीज़ करे, और वो डिक्रीज़ तब होगा जब आपकी जो बाइंग है वो बॉटम की साइड में होगी। तो होप आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। मैंने आपको एंट्री और टारगेट दोनों चीज़ें क्लियर कर दी हैं, फिर भी अगर कोई आपका डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं प्लीज़ वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।